दोस्तों स्वागत है आपका द एग्ज़ाम पोर्टल में। कैसे चली आपकी तैयारी? तो आज हो गए हैं चार तारीख, दिन बचे हैं बीस। एग्ज़ाम को ज़्यादा समय नहीं बचा है और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था तैयारी कैसे करनी है। उसी वीडियो का ये एक और पार्ट है। पार्ट क्या है, आपको तैयारी जिस हिसाब से करना है उस पर आप फोकस रहिए। देख रहा हूँ कुछ लोग अभी भी मटेरियल के चक्कर में हैं। मटेरियल के ज़्यादा चक्कर में मत रहिए। बीस दिन में आप कुछ नहीं कर पाएँगे कि ये वाला भी पढ़ेंगे वो वाला भी पढ़ेंगे, कुछ भी नहीं पढ़ पाएँगे। जिन जो फोकस और कंसंट्रेट कंसंट्रेशन से पढ़ाई कर रहे हैं, मैंने पहले वाले वीडियो में कहा था कि एक बुक उठा लीजिए, अभी उसी के लिए समय है, एक बुक उठा लीजिए और उसको लगातार करिए, लगातार करिए, क्योंकि आपने प्री पास किया है, बाकी पच्चीस हज़ार लोगों ने भी प्री पास किया है, तो आप लगभग सेम सेम हैं। तो आपको अंतिम समय में अपने एक पुस्तक पे कमांड करना है और उसी पुस्तक को पढ़िएगा, देखिए रिजल्ट हो जाएगा, है ना। बहुत सारे चक्करों में पढ़िएगा नहीं होगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, दो तीन चीज़ पे फोकस करना था, वो वीडियो में भी यही बताया था। एक बुक उठा लीजिए, एक दो प्रैक्टिस सेट, प्रैक्टिस सेट थोड़ा लगा सकते हैं, जब बुक पढ़ नहीं रहे हैं तो आप दो तीन प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं, वो इसलिए कि उसमें एक्सप्लेनेशन रहेगा तो कुछ प्रश्न आपके कवर हो जाएँगे। हम लोग का भी प्रैक्टिस सेट मार्केट में है, इसके अलावा और भी अच्छे अच्छे प्रैक्टिस सेट हैं, दो तीन मतलब करके तीस पैंतीस प्रैक्टिस सेट लगा लीजिए, उसके एक्सप्लेनेशन को पढ़ लीजिए, ज़्यादा के चक्कर में मत रहिएगा, एक्सप्लेनेशन पढ़िएगा तो कुछ प्रश्न जो ऑप्शन के साथ आपके क्लियर होते हैं ट्रायल मेथड पे, एग्ज़ाम में वो आपको हेल्प करेंगे। तो आप कम से कम दो से तीन प्रैक्टिस सेट लगा लीजिएगा। और मैथ रीजनिंग के लिए, मैथ रीजनिंग की संख्या ठीक ठाक रहती है तो आप अलग से जैसे आर एस अग्रवाल की बुक है और, और भी G S sorry math reasoning की पुस्तकें हैं जो बेसिक सबसे है मैंने बता दी, तो उसको यदि आप पढ़ने जाइएगा चैप्टर वाइज तो आप तब भी नहीं पढ़ पाइएगा क्योंकि आप उतना समय नहीं देंगे, प्रैक्टिस करना होगा स्पेसिफिक टॉपिक, है ना। तो जो प्रीवियस ईयर का जो मैथ रीजनिंग है, किरण पब्लिकेशन वाला जो एक है, उसमें दो ढाई हज़ार जो भी प्रश्न है यदि आप करना चाहते हो उसी को एक दो बार बना लीजिएगा, चार पाँच दिन में यदि आप उस पर काम करेंगे तो उसी में से क्वेश्चन फंस जाएगा। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ, कोई भी प्रीवियस ईयर वाली बात है तो ये वाला भी मतलब उसमें अलग करके दे दिया है कि ये वाला इसमें आया, ये वाला इसमें आया, तो वो आपको बनाने से क्या फ़ायदा होगा कि आपका जो है प्रश्नों को प्रश्नों की प्रकृति को समझने, मान लीजिए जो बिहार के एग्जाम है मिला जुला के सबका सेम ही पैटर्न है कि अच्छा कुछ ना कुछ प्रीवियस ईयर के प्रश्न देख के क्वेश्चन सेट किया ही जाता होगा, इसलिए प्रीवियस ईयर में जो मैथ रीजनिंग वाला है कम समय में आपको आर एस अग्रवाल भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, किरण पब्लिकेशन या फिर राकेश यादव या व्हाट एवर जो भी हो, ये सब के चक्कर में मत पढ़िए। कोई भी मैथ रीजनिंग का बुक अभी मत पढ़िएगा, प्रीवियस ईयर सॉल्व कर लीजिए, उसके पैटर्न को समझ लीजिए कि कैसा प्रश्न इन्होंने पूछा है, जैसे मान लीजिए कि जो पंद्रह बीस प्रश्न पूछेंगे उसमें से आधा से ज़्यादा तो सिक्सटी परसेंट आप बना लेंगे खुद से ही, इतना तो आ, आना आता ही होगा। लेकिन उसको थोड़ा सा आप कर लेंगे एक दो बार जो प्रश्न कुछ देखते हैं, मैं मैट्रिक्स के कुछ क्वेश्चन कभी आ जाते हैं, कुछ फंक्शन के क्वेश्चन रहते हैं, प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन रहते हैं और कुछ लॉग के क्वेश्चन रहते हैं कि लॉग टेन का पावर फाइव है उसका वैल्यू क्या है, ऐसे चार पाँच क्वेश्चन रहते हैं जो हमेशा बिहार के एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो प्रीवियस ईयर कर लीजिएगा तो आपसे एट्टी परसेंट प्रश्न आपके कवर हो जाएंगे, कुछ दो चार रह जाते हैं जो कि आप खुद से लगा सकते हैं। तो वो वाला प्रीवियस ईयर कर लीजिएगा। किरण वाले में स्पेसिफाइड कर दिया है, मैं इसलिए बता रहा हूँ, है ना। एक बुक चुन, चुनना है जो मैंने बता दिया है कि लूसेंट ले लीजिए, क्राउन ले लीजिए, वो दोनों में से कोई जो भी अभी सबसे मतलब ट्रस्ट वर्दी है। आप पूरा जो एन सी ई आर टी हम लोग भी अपने ग्रुप में भी करवा रहे हैं। आपको मैंने शुरू में बोला था कि जब रिजल्ट आएगा तो आपको लेट हो जाएगा, तो कम से कम एन सी ई आर टी का इकोनॉमिक्स और एन सी ई आर टी का साइंस कर लीजिए। काफ़ी लोग जिनको उम्मीद था उन्होंने करा। कटअप भी हम लोगों ने बता दिया था कि इसके आसपास की जो है कटअप उसी के आसपास गया, उतने में तैयारी करिए। तो जिन्होंने करा होगा वो एज पे होंगे, लेकिन अभी भी समय है तो अब नहीं बहकना है। अब उन चीज़ों को एकदम कंसोलिडेट कर लेना है कि अच्छा हमको भैया यही पढ़ना है। तीन चार प्रैक्टिस सेट मार्केट से उठा के मतलब टारगेट रखना है कि चालीस प्रैक्टिस सेट तो हमको कम से कम लगा लेना है। एक्सप्लेनेशन भी उसका याद रख लेना है। मैथ रीजनिंग का प्रीवियस ईयर लगा लेना है किरण वाले से उठा के, मतलब उसको भी समझ लेना है कि प्रश्नों की प्रकृति कितनी है। तो आप इसमें इतना यदि कर लेते हैं तो पचहत्तर से अस्सी तो आपका बनना तय है। आपने और पहले कुछ पढ़ा होगा तो आपको हेल्प जरूर करेगा। और यदि आप लूसेंट हम लोग ग्रुप में फ्री में चलवा रहे हैं, लास्ट टाइम में रिवीजन करना चाह रहे हैं पढ़ के, तो ग्रुप में कर सकते हैं। द exam portal पे चल रहा है तो उसको भी आप पढ़ सकते हैं। हालांकि खुद से पढ़ेंगे अच्छा होगा, यहाँ से जुड़ के होमवर्क में पढ़ सकते हैं तो भी अच्छी है। लेकिन कहने का मतलब यही है कि बीस दिन बचे हुए हैं, तैयारी जम के करना है और थोड़ा बहुत फिजिकल एक्टिविटी भी करना है, क्योंकि फिजिकल भी बहुत जल्द होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।